आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
In this question we have given a 100 Newton uniform rod of length 6L is supported by two forces F1 and F2 as shown here. What is the ratio of F1 to F2? देखो F1 F2 इस डायग्राम में क्लियरली शो है। हमें फाइंड आउट करना था F1 by F2 का वैल्यू या इसका दोनों का रेशियो। तो देखते हैं कैसे सॉल्व होगा। यहाँ पे एक रॉड है, रॉड की जो टोटल लेंथ है ये वाली देखो दोनों एंड के बीच की डिस्टेंस हमें क्वेश्चन में गिवन है सिक्स एल। अच्छा, जो फोर्सेज लग रहे हैं रॉड के एंड पॉइंट से उनकी डिस्टेंस गिवन है, फोर्सेस की लोकेशन। जो पहला एफ वन फोर्स लग रहा था देखो इस रॉड के एंड से एल डिस्टेंस पे लग रहा था। जो दूसरा एफ टू फोर्स लग रहा था वो देखो रॉड के दूसरे एंड से टू एल डिस्टेंस पे लग रहा था। क्वेश्चन में गिवन है हंड्रेड न्यूटन यूनिफॉर्म रॉड। इसका मतलब क्या हुआ कि ये हंड्रेड न्यूटन जो था रॉड का वेट गिवन था, रॉड यूनिफॉर्म थी। तो हमें पता है कि अगर यूनिफॉर्म रॉड होगी तो उसका जो पूरा का पूरा वेट कहाँ पे लगेगा, रॉड के सेंटर पे, इस पॉइंट पे। वो यहाँ पे दिखाया भी गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं डाउनवर्ड डायरेक्शन में रॉड का वेट लगेगा और लेट से वेट कितना था डब्लू, और उसकी वैल्यू क्वेश्चन में गिवन हमारे पास देखो हंड्रेड न्यूटन। क्लियर होगा। इतने फोर्सेज रॉड पे लग रहे थे, रॉड का एक भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, यहाँ पे एफ वन एफ टू दोनों अपवर्ड डायरेक्शन में लगाए गए हैं। एफ वन एफ टू का रेशियो पूछा जा रहा था कब, जब रॉड देखो अपने हॉरिजॉन्टल पोजीशन पे हो, इसको बोला जाता है इक्विलिब्रियम पोजीशन। तो यहाँ पे देखो इस पे रॉड इक्विलिब्रियम कंडीशन पे है। इस डायग्राम को देख के लगा कि रॉड देखो हॉरिजॉन्टल है, इट मीन्स रॉड अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन पे है। तो कोई भी बॉडी इक्विलिब्रियम कंडीशन में कब होती है, जब उस बॉडी पे बॉडी पे नेट फोर्स जीरो हो। पहली बात तो बॉडी पे जो लग रहे नेट फोर्स होंगे वो जीरो होने चाहिए थे। अब यहाँ पे देखो बॉडी पे दो फोर्सेस ऊपर की तरफ लग रहे हैं, एक फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में। तो नेट फोर्स अगर मैं ऊपर वाली डायरेक्शन को पॉजिटिव मानूं तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि एफ वन ऊपर की तरफ लग रहा था, एफ टू ऊपर की तरफ लग रहा था, डब्लू जो वेट था नीचे की तरफ लग रहा था, ये दोनों सब एक दूसरे को जीरो होने चाहिए थे, नेट फोर्स बैलेंस होना चाहिए था। तो ये क्वेश्चन आ गया हमारे पास F one plus F two equals to zero. हालांकि इसका जरूरत नहीं पड़ेगा क्योंकि हमें फोर्स का रेशियो फाइंड आउट करना था। अगर फोर्स की वैल्यू पूछी जाती तो इस इक्वेशन का हम यूज करते। बस हमने ये बता दिया कि ट्रांसलेशन इक्विलिब्रियम में होगी, मतलब कि रॉड ना तो ऊपर मूव करेगी ना तो नीचे मूव करेगी। दूसरी कंडीशन क्या होती है, कोई भी रॉड इक्विलिब्रियम कंडीशन पे उस पर जो नेट टॉर्क हो वो हमारा क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। अब यहाँ पे देखो जो फोर्सेस एफ वन एफ टू थे सेंटर के अबाउट, रॉड के सेंटर के अबाउट टॉर्क दे रहे होंगे। यहाँ पे मैं अगर देखूँ डायग्राम से, इसको मैं इस तरह से एक लाइन बना लेता हूँ। ये मान लेता हूँ हमारे पास रॉड था, ठीक, इसका जो वेट होगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में डब्लू लग रहा होगा, उसकी वैल्यू हमें गिवन हंड्रेड न्यूटन। यहाँ पे देखो फोर्सेस मैंने निकाले थे, हमारे पास देखो कौन सा फोर्स था, एफ वन फोर्स था, यहाँ पे देखो हमारे पास एफ टू फोर्स था। तो इंपॉर्टेंट बात क्या है कि एफ वन और एफ टू फोर्स का इसके रॉड के सेंटर से पहले डिस्टेंस कैलकुलेट करनी होगी। तो ये बताइए डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, देखो रॉड के सेंटर से एंड पॉइंट की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, ये देखो थ्री एल डिस्टेंस कितनी होगी हमारे पास, देखना थ्री एल। तो इस रॉड के जो सेंटर था वहां से जो एफ वन के बीच की जो फोर्स लग रहा था उसके बीच की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी हमारे पास, देखना थ्री एल माइनस एल। ये टोटल डिस्टेंस कितनी थी, थ्री एल में से आप एल सब्ट्रैक्ट कर दोगे तो ये टू एल डिस्टेंस आ जाएगी।
इसी तरह से आप क्या फोर्स F2 और रॉड के जो सेंटर के बीच की डिस्टेंस थी आप कैलकुलेट कर सकते थे, ये वाली डिस्टेंस बिल्कुल। क्यों? क्योंकि ये डिस्टेंस देखो रॉड की कितनी हो जाएगी, थ्री एल। ये डिस्टेंस कितनी थी हमारे पास, थ्री एल थी। थ्री एल क्यों होगी? क्योंकि जो रॉड का सेंटर पॉइंट था, टोटल लेंथ रॉड की कितनी थी, सिक्स एल, तो आधी रॉड की लेंथ कितनी हो जाएगी, थ्री एल। थ्री एल में से टू एल सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास एल। क्लियर। तो यहाँ से ये रॉड का सेंटर पॉइंट था, लेट से ओ था। एफ टू रॉड के सेंटर पॉइंट से कितनी डिस्टेंस पे लग रहा था, एल डिस्टेंस पे, और एफ वन रॉड के सेंटर पॉइंट से कितनी डिस्टेंस पे लग रहा था, टू एल डिस्टेंस पे लग रहा था। इसकी हमने वैल्यू कैलकुलेट कर ली। अब यहाँ पे देखो एक्चुअली हो क्या रहा होगा कि एफ वन इस रॉड को देखो, एफ वन इस रॉड को सेंटर के अबाउट ऊपर की तरफ उठाने की कोशिश कर रहा होगा, ठीक। और जो एफ टू होगा, एफ टू देखो इस रॉड को इस पॉइंट ओ के अबाउट देखो इस डायरेक्शन में घुमाने की कोशिश कर रहा होगा। तो हमें क्या करना, रॉड को हॉरिजॉन्टल रखना था, रॉड को बैलेंस कंडीशन में रखना था। इट मीन्स जो एफ वन और एफ टू सेंटर के अबाउट जो टॉर्क देंगे दोनों एक दूसरे को बैलेंस करना चाहिए। तो अगर फोर्स एफ वन का टॉर्क लिखेंगे तो टाउ वन उसकी वैल्यू कितनी होती है, टॉर्क का फॉर्मूला, टॉर्क का फॉर्मूला होता है एफ इंटू आर परपेंडिकुलर, ठीक। परपेंडिकुलर क्या होता है, जहाँ पे आप टॉर्क लिख रहे हैं उस पॉइंट से जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है उसके बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस। देखो फोर्स इस रॉड पे ऊपर की तरफ लग रहा है, टॉर्क आप पॉइंट ओ के अबाउट लिख रहे हैं, तो पॉइंट ओ से फोर्स के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये कितनी हो जाएगी, टू एल। देखो फोर्स कितना लग रहा था एफ वन, परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना हो जाएगा हमारे पास, टू एल। इंपॉर्टेंट बात है इसका सेंस देखो, टॉर्क की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, ये एफ वन रॉड को किधर घुमाने की कोशिश कर रहा था, देखो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो इसका सेंस आप देख सकते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। आगे आप पहले फोर्स का टॉर्क, दूसरे फोर्स का अगर टॉर्क देखोगे टाउ टू, तो उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, दूसरा फोर्स देखो ये था एफ टू, ये बॉडी को किस डायरेक्शन में घुमाने की कोशिश कर रहा था, इस रॉड को ये हमारा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाने की कोशिश कर रहा था। फोर्स कितना था एफ टू, पॉइंट मतलब जिस पॉइंट के अबाउट टॉर्क लिख रहे हो उस पॉइंट से फोर्स के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितनी है एल, तो आ जाएगा हमारे पास एफ टू इंटू एल। ये तो आ गया टॉर्क का मैग्नीट्यूड। डायरेक्शन देखो क्या होगी, ये जो फोर्स होगा एफ टू इस पॉइंट सेंटर पॉइंट के अबाउट रॉड के सेंटर पॉइंट के अबाउट रॉड को किधर घुमाने की कोशिश करेगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आ गया। दोनों टॉर्क क्या थे, अपोजिट डायरेक्शन में थे। तो मैंने क्या कहा, अगर रॉड इक्विलिब्रियम कंडीशन पे होगी तो उसमें जो नेट टॉर्क होगा वो क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो नेट टॉर्क देखो यहाँ पे कितना हो जाएगा हमारे पास, टाउ नेट इक्वल्स टू आ जाएगा हमारे पास tau one minus tau two. दोनों अपोजिट डायरेक्शन में थे, एक क्लॉकवाइज डायरेक्शन में था, एक एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में था, तो यहाँ पे नेगेटिव साइन आ जाएगा, ये जीरो हो जाएगा क्योंकि ये रॉड इक्विलिब्रियम कंडीशन में थी। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ tau one equals to tau two, यही कर देना था। तो यहाँ से हमें अपना आंसर मिल जाएगा, फोर्सेस का रेशियो यहीं से मिल जाएगा। टाउ वन की वैल्यू देखो कितनी थी, F one into two L, और टाउ टू की वैल्यू कितनी थी हमारे पास देखना, F two into L. L से एल कैंसिल हो गया, F one by F two का हमें रेशियो पूछा गया था, देखो आ गया F one by F two equals to कितना आ गया हमारे पास वन बाई टू। ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। लेकिन अगर हमें एफ वन एफ टू की वैल्यूज पूछा जाता कि एफ वन एफ टू की मैग्नी वैल्यू कितना होगा, मैग्नीट्यूड कितना होगा, सो दैट की रॉड इक्विलिब्रियम कंडीशन में रहे, तो एक इक्वेशन आप ट्रांसलेशन से फोर्स बैलेंस करके लिखे हो, एक इक्वेशन यहाँ से आई थी एफ वन एफ टू का रेशियो, तो यहाँ से एफ वन एफ टू दो इक्वेशन दो अननोन थे, आप वैल्यू कैलकुलेट कर सकते थे। लेकिन यहाँ पे सिर्फ हमें तो रेशियो फाइंड आउट करना था। रेशियो फाइंड आउट करने के लिए मैंने रॉड पे सिर्फ टॉर्क बैलेंस करा दिया और वहाँ से हमें रेशियो मिल गया, F one by F two की वैल्यू कितनी आ गई वन बाई टू। तो आंसर कितना हो जाएगा हमारे पास देखना one by two, it means option number two is the right answer of this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।